Hi, welcome to Math Solutions Foundation. इस वीडियो में चैप्टर वन पढ़ेंगे Number System NCERT बेस्ड। तो ध्यान दीजिएगा, इस लेक्चर में आप एकदम समझ जाएंगे कि Natural Numbers को नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं, Natural Numbers। Whole Numbers को कैसे करते हैं, Integers कहाँ पे होते हैं नंबर लाइन पर, मतलब ये सारे नंबर जो हैं Integers हैं, ठीक है। जैसे जैसे प्रोग्रेस करेंगे हम तो पता चलेगा कि Rational Numbers Integers के बीच में होते हैं, कितने होते हैं, उनको फील कैसे करें, इसके बारे में जानेंगे। How to feel infinite rational numbers between any two rational numbers. मतलब इस लेक्चर में समझ जाएंगे बिल्कुल कि जीरो और वन के बीच में इनफाइनाइट नंबर्स कैसे हैं, उनको देख भी सकते हैं, आप खुद से फाइंड भी कर सकते हैं। ये सारे नंबर्स वन और टू के बीच में लाई करेंगे यहाँ पर, ऑल these numbers one और टू के बीच में कितने नंबर्स हैं ये भी फाइंड कर सकते हैं। टू और थ्री के बीच में इनफाइनाइट Rational Numbers कैसे हैं उसे फील कर सकते हैं। इसमें ये भी पढ़ेंगे कि is there any other number on the number line other than rational numbers. क्या नंबर लाइन पे केवल Rational Numbers ही लाई करते हैं या कोई और भी नंबर्स हैं, ये जानेंगे। Numbers line, number line consist of only two types of rational numbers. तो एकदम जान जाइए कि नंबर लाइन पे केवल दो ही तरह के नंबर्स होते हैं और वो कौन होते हैं ये हम पढ़ेंगे। Two methods to find any number of rational numbers between two rational numbers. तो हम दो मेथड्स पढ़ेंगे जिसमें कितने भी Rational Numbers फाइंड कर सकते हैं किसी भी दो Rational Numbers के बीच में। तो हमारे पास दो मेथड्स हैं जो काफ़ी सिंपल हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे, वो भी दो मेथड्स है। तो ध्यान समझिएगा, ये जो लेक्चर है वो एक्सरसाइज 1.1, जो NCERT के एक्सरसाइज 1.1 है उसके पहले का जितना भी कॉन्सेप्ट है वो सब इस लेक्चर में है। Number System में पहले ये Natural Number के बारे में, उसके बाद whole number, after that Q rational number, sorry हमने छोड़ दिया Integers, तो ये है Integers, तो जाहलिन वर्ड से निकला है इसके बारे में। उसके बाद Rational Numbers के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये पी बाई क्यू के फॉर्म का होता है, जिसमें क्यू जो है नॉट इक्वल टू जीरो होता है। After that equivalent rational numbers क्या होते हैं, जो कि क्लास एट्थ में पढ़े हैं आप। और ये तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Every whole number is a natural number, every integer is a rational number and every rational number is an integer. ये गलत है। अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन दिया find five rational numbers between one and two, यही सॉल्यूशन वन है, सॉल्यूशन टू है, इन दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे और ये पता करेंगे कि how many rational numbers are there. तो there are infinitely many rational numbers, इसके बारे में डिस्कस करेंगे।
उसके बाद एक्सरसाइज 1.1 का वीडियो आप देख सकते हैं। जो यदि आप एक्सरसाइज 1.1 को देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Number System में केवल हम यही पढ़ते हैं कि नंबर लाइन पर जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, ये सारे पॉइंट्स किसी नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। आखिर वो जो नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं छोटे-छोटे पॉइंट्स, और जितने भी इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स हैं, ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं, कौन-कौन से नंबर्स हैं, इसी को हम एक आर्डरली फैशन में एक बढ़िया से पढ़ते हैं, उसी को बोलते हैं Number System. तो चलिए इसको हम एक सीरियल वाइज, एक रेगुलर पैटर्न में स्टडी करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम Natural Numbers की। तो हम यहाँ पर 1 2 एक पार्टिकुलर डिस्टेंस पर लेकर के हम 1 2 3 दे सकते हैं और इनको बोल सकते हैं कि ये सारे पॉइंट्स Natural Numbers को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ये आप पढ़े हुए हैं क्लास 8th में, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे आप ये भी पढ़े हुए हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं, Natural Numbers. इसी में एक नंबर और ऐड कर दिया जाए तो ये बन जाता है होल नंबर, इजंट दैट। उसके बाद यदि हम जितने भी Natural Numbers हैं इनके निगेटिव को ऐड कर दें इसके लेफ्ट साइड में जीरो के, तो ये सारे बन जाएँगे integers. Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six etcetera. Dot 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 इधर रहेगा, डॉट डॉट इधर भी रहेगा। मतलब ये सारे नंबर जो हैं Integers हैं। Integers को हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है जाहलीन, और ये जर्मन वर्ड है, इसका मतलब होता है टू काउंट। एनीवे, हमें इसके बारे में तो जानना नहीं है, हमें जानना है कि नंबर लाइन पर जितने भी ये पॉइंट्स हैं उनको किन नंबर्स से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमने ये तो देख लिया कि Integers ये सारे हैं, तो 1 और 2 के बीच में भी तो कोई नंबर होगा, 0 और 1 के बीच में भी तो कुछ नंबर्स होंगे। आखिर वो नंबर्स कौन है? क्या हम उनको देख सकते हैं? क्या हम उनको फील कर सकते हैं? तो 0 और 1 के बीच से स्टार्ट करते हैं। 0 1 और 0 माइनस 1 के बीच में जो नंबर्स होते हैं वो किस तरह के होते हैं, कैसे फाइंड करेंगे उनको? तो इन्हें फील करने के लिए इनके बीच में जो रेस-, एक नंबर होता है जिसको बोलते हैं Rational Numbers, ठीक है। और रेशनल नंबर के बारे में आप पढ़े होंगे क्लास 8th से ही।
Rational numbers कितने हैं और ये कैसे दिखते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा होनी चाहिए। देखिए, जो नंबर p बाई क्यू के फॉर्म में हो और p और q इंटीजर हो और q जो है बस नॉट इक्वल टू जीरो हो, तो ऐसे नंबर को बोलते हैं रेशनल नंबर। और जीरो और वन के बीच में भर भर के पड़े हुए हैं rational numbers. Infinite number of rational numbers हैं जीरो और वन के बीच में, और वन और टू के बीच में भी infinite number of rational numbers हैं। माने किसी भी दो इंटीजर को ले लीजिए या फिर कोई भी दो रेशनल नंबर भी ले लीजिए, उसके बीच में infinite number of rational numbers हैं। अरे भैया ठीक है, infinite number of rational number है, बट कैसे महसूस करेंगे जीरो और वन के बीच में, कैसे फाइंड करेंगे कि इन्फाइनाइट नंबर से कौन कौन है, कहाँ है वो? तो हम बता रहे हैं आपको, ध्यान से समझिएगा। जीरो और वन के बीच में जो रेशनल नंबर्स होंगे उनको महसूस करने के लिए हम एक नंबर लेंगे जिसको वन अपान एन। ये जो वन अपान एन है, इसके एन के जगह पर यदि हम कोई भी इंटीजर रख दें तो जो रेशनल नंबर बनेगा वह नंबर -1 और वन के बीच में ही आएगा। तो यदि हम इसको रखना, रखना स्टार्ट करें तो वन बाई एन को देखते हुए one upon two, one upon three, one upon four, one upon five, one upon six, ये जो नंबर्स हैं ये कहाँ लाई करेंगे? जीरो और वन के बीच में लाई करेंगे। कि कहाँ पर, ध्यान से देखते हैं। वन बाई टू जो है जीरो और वन के जस्ट बीचों बीच में लाई करेगा, यहाँ पर। वन बाई थ्री कहाँ लाई करेगा? तो जस्ट थोड़ा सा लेफ्ट में। वन बाई फोर कहाँ लाई करेगा? जस्ट थोड़ा सा और लेफ्ट में। वन बाई फाइव उसके थोड़ा और लेफ्ट में। वन बाई सिक्स और थोड़ा लेफ्ट में। उसके पहले क्या होगा? उसके पहले बहुत सारे होंगे जितने भी आएंगे इसके आगे, one point seven, one point eight, one point nine, one point ten, one upon one lakh, ये भी तो होगा, और एकदम जस्ट जीरो के क्लोज में होगा। वन अपान वन करोड़, one upon ten crore, one upon one अरब, वन अपान टेन अरब, वन अपान वन खरब, वन अपान टेन खरब, ऐसे करके जितने भी नंबर्स बनेंगे वो सारे के सारे इस जीरो के आसपास होंगे। मतलब आप समझ गए कि यदि n का नंबर, n का नंबर केवल आप चेंज करते रहो और ये चेंज कर सकते हैं इनफाइनाइटली मेनी टाइम्स, और जितने भी रेशनल नंबर बनेंगे वो सारे के सारे जीरो और वन के बीच में लाई करेंगे। और यदि जीरो और -1 के बीच में नंबर्स को देखना है तो बस यहाँ पे माइनस लगाते रहना, मतलब कि one upon minus two, one upon minus three, one upon minus four, इस तरह के नंबर जो होंगे वो -1 और जीरो के बीच में लाई करेंगे ऐसे।
आप सोच रहे होंगे कि ठीक है, यहाँ पर वन बाई टू आपने बताया था सर, और वन बाई टू और वन के बीच में कौन से नंबर्स होंगे, तो इसमें भी हैं नंबर्स, बस वन के जगह पे थोड़ा सा चेंज कर दीजिए, वन को बढ़ा दीजिए, वन को टू कर दीजिए, थ्री कर दीजिए, फोर कर दीजिए, इधर बढ़ने लगेगा। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, थ्री अपान फोर करिए, थ्री अपान फोर, बस ये प्रॉपर होना चाहिए, ये ध्यान दीजिएगा। यदि जीरो और वन के बीच में कोई नंबर आए तो वो प्रॉपर नंबर होना चाहिए, जीरो और -1 के बीच में होना चाहिए तब भी वो प्रॉपर होना चाहिए, मतलब न्यूमरेटर छोटा होना चाहिए डिनोमिनेटर से, तभी -1 और वन के बीच में आएगा। तो थ्री बाई फोर ये थोड़ा सा वन बाई टू के आगे आएगा। वैसे ही थ्री को बढ़ाते रहिए, थ्री को कर दीजिए four, four upon four upon five, four upon five भी वन बाई टू के और वन के बीच में आएगा, कहीं पर यहाँ पे आएगा। वैसे ही आप यदि नंबर को बढ़ाते रहेंगे ये, तो समझ लीजिए कि वो आगे बढ़ता रहेगा। और जस्ट वन के पास नाइन अपान टेन, आपको महसूस होगा कि nine upon ten just one के पास है, क्योंकि इसको डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो मिलेगा जीरो पॉइंट नाइन। तो जीरो पॉइंट नाइन लगता है कि उस पास में है, लेकिन ये नहीं है पास में। ये वाला नंबर जीरो के वन के पास है। कौन सा नंबर? नाइन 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 नाइन। यदि ऐसे ही रखते जाएं बहुत इन्फाइनाइट टाइम्स और उतना अपान वन जीरो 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 कर दें तो जो नंबर बनेगा वो लगभग zero point zero point nine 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 बनेगा, डॉट डॉट डॉट, और यही नंबर वन के पास होगी। और ये प्रॉपर है, ये नंबर कौन सा है? प्रॉपर है, ऊपर वाला छोटा है नीचे वाले से, मतलब इसमें जीरोज ज़्यादा होंगे जितने नाइन होंगे उससे। तो आप इतना समझ गए हैं यहाँ पर कि -1 और वन के बीच में जो नंबर्स होते हैं कैसे फाइंड करेंगे। अब बढ़ते हैं वन और टू के बीच में जो Rational Numbers होंगे इन्फानाइट, उनको कैसे फिल करें, आखिर वन और टू के बीच में कैसे नंबर्स होंगे। तो ध्यान दीजिएगा, हमें वन और टू के बीच में इन्फानाइट नंबर्स फाइंड करने के लिए हमें वन लिखना है और उसको होल बनाना है और उसके आगे कोई भी एक प्रॉपर नंबर रख दीजिए। तो one whole one upon two, ये क्या है, इसको यदि राउंड ऑफ करेंगे, सॉल्व करेंगे, प्रॉप इम्प्रॉपर में बदलेंगे तो टू वन टू और one three, three upon two, three upon two इसमें लाई करेगा। और कितने और भी नंबर बताइए सर, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, वन रखे रहेंगे, वन बाई टू की जगह पे कुछ और फ्रैक्शन रखिए, बस प्रॉपर होना चाहिए। तो यहाँ पर रखिए वन अपान थ्री या फिर one whole one upon four या one whole one whole one upon five या one whole two upon three, ये भी हो सकता है, one whole four upon five, one whole six upon seven. ये सारे नंबर्स वन और टू के बीच में लाई करेंगे यहाँ पर, ऑल these numbers.
तो आपको ये समझ में आ गया कि वन और टू के बीच में there are infinite number of rational numbers like this, क्योंकि बस आपको ये चेंज ही तो करना है। सिक्स और सेवन को अलग अलग करते रहिए, केवल प्रॉपर मेंटेन रखिए, तो सारे के सारे नंबर्स वन और टू के बीच में मिल जाएंगे। अब कहाँ मिलेंगे, किस पॉइंट में मिलेंगे, इसके लिए तो भाई आपको रिप्रेजेंटेशन पढ़ना पड़ेगा, जो कि क्लास एट्थ में मैंने पढ़ाया है काफ़ी अच्छे से। टू और थ्री के बीच में कैसे नंबर्स होंगे, बस आपको ये वन होल नंबर को चेंज करना है, बस यहाँ पे कर लेना है टू होल और यहाँ पे कोई प्रॉपर नंबर है ना, जैसे टू अपन थ्री, तो two whole two upon three यहाँ पे लाई करेगा टू और थ्री के बीच में। थ्री और फोर के बीच में कैसे नंबर लाई करेंगे, तो three whole three whole one upon four, three whole one upon five, three whole one upon two, three four, three whole one upon six, three whole one upon eight, जितने भी इस तरह के नंबर होंगे वो सारे थ्री और फोर के बीच में लाई करेंगे। और इस तरीके से आप infinite number of rational number find कर सकते हैं थ्री और फोर के बीच में। फोर और फाइव के बीच में ठीक वैसे ही फोर होल और यहाँ पे कोई fraction one upon two, one upon three, one upon four, one upon five, proper, proper fraction होना चाहिए। फाइव और सिक्स के बीच में ठीक वैसे ही five whole one upon that, one upon that, right. ठीक यहाँ भी वैसे ही करना है, बस निगेटिव रखना है और कुछ नहीं। जैसे कि minus one upon two, minus one upon three, minus one upon four, इसके बीच में आ जाएगा। माइनस वन और माइनस टू के बीच में आएगा minus one whole one upon two, minus one whole one upon three, minus one whole one upon four, सारे के सारे माइनस वन और माइनस टू के बीच में आएंगे। माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में लाने के लिए आपको minus two whole one upon two, minus two whole one upon three, minus two whole three upon four, इस तरीके से जो नंबर्स होंगे वो सारे के सारे माइनस टू, माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में आएंगे। इसी तरीके से आप सबका फाइंड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे महसूस कर सकते हैं कि हर इंटीजर के बीच में there are infinite number of rational numbers. लेकिन मैं एक बार और बताना चाहता हूँ, जो कि अगले स्लाइड में बताना चाहता हूँ। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यदि हम यहाँ पे जीरो ले लें और यहाँ पे वन ले लें, और आपने हमें हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया कि यहाँ पे है वन बाई फोर और यहाँ पे है वन बाई थ्री, तो वन बाई थ्री और वन बाई फोर इनके बीच में भी बहुत सारे नंबर्स हैं। मतलब कितने हैं? इनफाइनाइट। और कोई भी दो नंबर इनके बीच में लीजिए, मान लीजिए ये हम कोई नंबर ले लेते हैं, ये ले लेते हैं, ये ले लेते हैं, इनके बीच में भी infinite number of rational numbers हैं। और इन यहाँ पर जो नंबर्स पाए जाएंगे उनमें से कोई भी दो ले लीजिएगा, उसमें भी there will be infinite number of rational numbers. तो देख रहे हैं ना कितना इमेंसिटी है, कितना ये नंबर्स का इमेंस, मतलब बहुत सारे नंबर्स हैं।
तो खैर, अभी हम कुछ और बात करेंगे। हम ये बात करना चाहेंगे कि जो हमने यहाँ पर देखा, इस नंबर पर, इस नंबर नंबर लाइन पर जितने भी Rational Numbers हैं, क्या इन Rational Numbers के अलावा भी कोई दूसरा नंबर है कि केवल Rational नंबर ही भरे पड़े हैं हर जगह? क्या वन बाई टू और वन बाई थ्री के बीच में रेशनल नंबर के अलावा, क्योंकि one by two one by three के बीच में there will be infinite number of rational numbers, लेकिन क्या कोई ऐसा भी नंबर है जो रेशनल नंबर ना हो? तो है। उन नंबर्स को बोलते हैं Irrational Numbers, और इसके बारे में अगले लेक्चर में काफी डिटेल में डिस्कस करूँगा। अभी इस लेक्चर में हम अगले टॉपिक पे पहुँचते हैं। अगला टॉपिक कौन सा है? अगला टॉपिक है हमारा ये number line consist of two rational numbers, ये तो हम पढ़ चुके हैं, यस, वो है आपका rational number plus irrational numbers. Rational number और Irrational नंबर, यही दोनों मिला करके पूरा नंबर लाइन होता है। नंबर लाइन पे कोई और दूसरा नंबर होता ही नहीं है other than real rational numbers and irrational numbers. इन्हीं दोनों को मिला करके मैंने क्यू से रिपीट, सॉरी क्यू से करते हैं, क्यू Rational Numbers और Irrational Numbers, इनके अलावा और कोई भी नंबर नहीं होता नंबर लाइन पर। एकदम मतलब ये समझ लीजिए। तो कहने का मतलब कि आर से रिप्रेजेंट करते हैं रियल नंबर्स को, और रियल नंबर्स मिल के बनते हैं किससे? क्यू से। क्यू मतलब कि Rational Numbers और Irrational नंबर्स से। तो इन दोनों को मिला करके बनता है रियल नंबर्स, जो नंबर लाइन पे नंबर्स होते हैं। अब अगला वाला पढ़ते हैं, two methods to find any number of rational numbers between two rational numbers. तो किसी भी दो रेशनल नंबर के बीच में कैसे फाइंड करेंगे any number of rational numbers, let us discuss now. Two methods to find any number of rational numbers between two rational numbers. किसी भी दो रेशनल नंबर के बीच में कैसे फाइंड करेंगे बहुत सारे Rational Numbers. जैसे कि यदि आपको फाइंड करना है one and two, one and two के बीच में बहुत सारे, लेट सपोज फाइव है ना, let suppose five, five rational numbers find करने हैं वन और टू के बीच में। तो हमारे पास दो मेथड्स हैं जो काफ़ी सिंपल हैं। पहला मेथड का नाम है बाय फाइंडिंग मिडिल नंबर, मतलब कि वन और टू के बीच में मिडिल नंबर को फाइंड करके। मेरे कहने का मतलब ये है कि यदि नंबर लाइन हम पर हम देखें तो नंबर लाइन पर वन और टू कहीं पर होंगे और इधर जीरो होगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो वन और टू है इसके मिडिल पॉइंट को फाइंड करना है ये, और इसको फाइंड करने के लिए क्योंकि ये नंबर जो मिडिल वाला है वो वन और टू के बीच में ही है, तो हम फाइव Rational Number फाइंड करेंगे वन और टू के बीच में। देखिए कैसे, ये जो, ये जो नंबर है मिडिल वाला पॉइंट कैसे फाइंड करेंगे, तो हम क्या करना है कि बस इनको ऐड करना है। तो पहला हम पॉइंट निकाल रहे हैं वन प्लस टू, इन दोनों को ऐड कर देना है और टू से डिवाइड कर देना है, कितना मिलेगा थ्री अपान टू। तो ये जो पॉइंट आया वो थ्री अपान टू है। तो एक Rational Number मिल चुका है, वो है ये। अब हम फाइंड करेंगे दूसरा Rational Number. अब ये जो नंबर मिला है मतलब ये वाला और वन, इस, इन दोनों को लेकर के हम यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं एक दूसरा Rational Number. क्या करेंगे हम, वन में ऐड करेंगे थ्री बाई टू और टू से डिवाइड कर देंगे, क्या मिलेगा, ये टू वन जा two, three five upon two होगा, फाइव वन फोर आएगा, मतलब सॉल्व करेंगे तो मिलेगा फाइव अपान फोर। तो हमने दूसरा निकाल लिया, तो ये आपका हो गया फाइव अपान फोर। अब हम यहाँ पे निकालेंगे इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर निकालने के लिए हमें थ्री बाई टू और टू को लेना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर निकाल रहे हैं थर्ड, तो ये हो जाएगा देखिए three by two plus two whole upon two, ये तो कर रहे हैं, बस इन दोनों को ऐड करके और टू से डिवाइड किया जा रहा है। देखिए क्या होगा, टू टू जा four, four and three seven, seven upon two, seven one four, तो ये होगा सेवन अपान फोर, तो ये होगा पॉइंट सेवन अपान फोर। तो हमने तीन निकाल लिया, ठीक है। अब ऐसे ही जो दो बचे हैं तो दो आप किसी दो को लेकर के निकाल सकते हैं, जैसे कि वन ले लीजिए, फाइव वन फोर ले लीजिए और इन दोनों के बीच का ये नंबर निकाल लीजिए, या फिर फाइव वन फोर लीजिए, थ्री बाई टू लीजिए और इन दोनों के बीच का एक नंबर निकाल लीजिए। ऐसे करके कोई भी दो हम निकालेंगे। चलिए हम निकालते हैं फिर। This is the fourth one, okay let us choose black. Fourth one, one and five by four को ले लेते हैं, तो one plus five upon four whole upon two, इनको सॉल्व करेंगे तो four one nine upon four होगा, नाइन अपान एट हो जाएगा, ये नाइन अपान एट आएगा। दिस इज दिस पॉइंट, इन दोनों के बीच का जो पॉइंट होगा ये वो हो जाएगा नाइन अपान एट, ठीक है। अब कोई भी और बीच में ले सकते हैं कहीं पर, तो हम ले लेते हैं यहाँ इन दोनों के बीच का नंबर, तो this is the fifth one, seven upon four plus two, ठीक है। यहाँ सॉल्व करेंगे, फोर टू जा eight and eight seven seven fourteen और nineteen, sorry fifteen upon four upon two, fifteen upon eight, okay. तो fifteen upon eight, so this is, this number is fifteen upon eight.
तो इस तरीके से आप किसी भी दो नंबर के बीच में आप फाइव या सिक्स या सेवन जितने चाहें उतने निकाल सकते हैं। जैसे आप हम लोग फाइव निकाले थे यहाँ पर, यदि आपको सिक्स निकालना होगा तो फाइव पॉइंट फोर और थ्री बाई टू को ऐड करके टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ मिल जाएगा। ठीक वैसे ही थ्री बाई टू और सेवन बाई फोर को ऐड करके टू से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ मिल जाएगा। तो ऐसे करते रहेंगे तो जितने चाहें उतने निकाल लेंगे आप। तो this is also simple method. तो now come to the second method, that is by equating denominators. So one and two को लेकर के हम सॉल्व करेंगे। देखिएगा ध्यान से, इसमें हम वन रखते हैं पहले यहाँ पर एंड टू यहाँ। हमें देखना होगा कि इसका डिनोमिनेटर क्या है। तो हम तो खैर यहाँ पर इंटीजर लिए हैं, आप कोई भी क्वेश्चन में दे सकता है, जैसे थ्री बाई टू दे सकता है और बोल देगा कि बताइए कि टू अपन फाइव, तो थ्री अपन टू और टू अपन फाइव के बीच में निकालिए तो इसमें डिनोमिनेटर पहले से पता है टू और फाइव, लेकिन यहाँ पर डिनोमिनेटर नहीं है तो अपान वन अपान वन पता है ही, तो वन वन सेम है यहाँ पर डिनोमिनेटर, बट हमें निकालना है फाइव Rational Numbers. तो फाइव रेशनल नंबर निकालना होगा तो उसमें एक ऐड कर लीजिएगा, फाइव प्लस वन, और ये जो नंबर आएगा सिक्स, उस सिक्स से इस सिक्स का हेल्प ऑफ डिनोमिनेटर में सिक्स लाने के लिए करेंगे। मतलब यहाँ पे वन है तो क्या करें कि यहाँ पर सिक्स आ जाए, तो यदि आप डिनोमिनेटर में सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें और न्यूमरेटर में भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो सिक्स अपान सिक्स हो जाएगा, तो डिनोमिनेटर सिक्स हो जाएगा। यहाँ भी सिक्स लाने के लिए ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से और नीचे भी करेंगे सिक्स से। मतलब कुल मिलाकर के हमें यहाँ से जितने निकालने रहेंगे, फाइव रेशनल में निकालना है वन और टू के बीच में, तो सबसे पहले उसमें जितने निकालने रहेंगे उसमें एक ऐड कर दीजिए, जितना आएगा उतना डिनोमिनेटर में इक्वेट करना है, उतना बना करके, मतलब कि सिक्स आ गया तो डिनोमिनेटर को सिक्स लाना है, ठीक है। तो यहाँ पर होगा क्या फिर, देखिए यहाँ पर बदलाव क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स अपन सिक्स और यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व अपन सिक्स। इन दोनों के बीच में बहुत सारे नंबर्स ऑलरेडी दिख रहे हैं। कैसे, देखिए ध्यान से देखेंगे तो सिक्स बाई सिक्स की जस्ट आगे वाला जो नंबर होगा वो होगा सेवन अपन सिक्स, इसके जस्ट आगे वाला नंबर होगा एट अपन सिक्स, इसके आगे वाला होगा नाइन अपन सिक्स, इसके आगे वाला होगा ten upon six, after that होगा इलेवन अपान सिक्स। तो ये जो फाइव नंबर्स हैं आसानी से निकल गए, और उसके इलेवन अपान सिक्स के आगे वाला तो ट्वेल्व अपान सिक्स है ही, और ये actually twelve upon six actually two ही है, क्योंकि कटेगा तो टू ही आएगा, तो टू और यहाँ पे कटेगा तो मिल जाएगा वन। तो वन और टू के बीच में हमने ये इन पांच Rational Numbers को निकाल लिया।
तो और भी ऐसे प्रॉब्लम्स यदि होंगे तो हम एक्सरसाइज वाले जो प्रॉब्लम्स हैं, एक्सरसाइज जो आपका है वन, वन पॉइंट वन, ये मैं सॉल्व करूंगा और यहाँ पर आई बटन में आपको दिख रहा होगा तो आप वहाँ देख, देख सकते हैं, या फिर प्ले लिस्ट में जाएंगे तो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगा। और प्ले लिस्ट का नाम होगा number system class ninth N C E R T, okay, क्योंकि ये NCERT का, NCERT से रिलेट करके पढ़ा रहा हूँ मैं, तो उसमें आपको सारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप जा कर के सारे कॉन्सेप्ट देख सकते हैं बिल्कुल। और यदि कोई डाउट होता है आपको, क्योंकि पढ़ाते पढ़ाते मैं आपसे तो बात कर नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं जो पॉसिबली मैं बहुत अच्छे से बता रहा हूँ ताकि आपको कोई भी डाउट ना हो, लेकिन डाउट होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि मैं अपने एक्सप्लेनेशन वीडियोज़ नेक्स्ट वाले जो आएंगे उसमें इंप्रूव कर सकूँ। Okay, thank you so much for watching, bye.